हरे कृष्णा, आज की कहानी में आप सबका हृदय से स्वागत है। सेंथिल नाम का आदमी समुद्र में जहाज़ से यात्रा कर रहा था। तूफान आने के कारण जहाज़ डूब जाता है। सेंथिल अकेला यात्री था जो बच गया। वो तैरते हुए एक द्वीप पर पहुँचता है। किस्मत से बचकर वो इस द्वीप पर अकेला इंसान था। हर समय भगवान से प्रार्थना करता रहता था, हे प्रभु, ये क्या हो गया? मेरी पत्नी, बच्चे, परिवार मेरी प्रतीक्षा कर रहे होंगे, कृपा मदद कीजिए भगवान। तो सारा दिन रोता रहता था। थोड़े दिन बाद उसको द्वीप पर एक झोपड़ी दिखी जिसमें ज़रूरत का थोड़ा थोड़ा सामान था। कुछ दिन वो उस झोपड़ी में बिताने के बाद पुनः विचलित हो गया और समुद्र के किनारे बैठ गया। प्रार्थना करने लगा, हे भगवान, मुझे यहाँ से घर जाना है। थक कर झोपड़ी की तरफ गया तो देखता है कि झोपड़ी में आग लग गई है। वो पीड़ा से चिल्लाने लगा, भगवान ये क्या किया, एक झोपड़ी थी वो भी जला डाली, अब मैं क्या करूँगा, कैसे रहूँगा। रोते रोते वापस समुद्र के किनारे पहुँचा और हताश हो गिर गया। थोड़े समय के बाद उसने देखा दूर से एक जहाज़ आ रहा था। इस रास्ते पर जहाज़ कम ही आते थे। जब जहाज़ द्वीप पर पहुंचा, सेंथिल को विश्वास ही नहीं हुआ कि कोई उसको बचाने आया है। उसने पूछा, भाई तुम यहाँ कैसे पहुँचे? जहाज़ के कप्तान ने बताया कि इस रास्ते पर हम नहीं आते, परंतु हमने आग और धुआं देखा तो लगा कुछ सहायता की आवश्यकता हो सकती है, क्योंकि इस द्वीप पर कोई नहीं रहता था, हमें ये पता था। आग एक संकेत था कि कोई है जिसको सहायता चाहिए। सेंथिल ने हाथ जोड़ भगवान से क्षमा मांगी, हे भगवान, आप तो मेरी रक्षा और सहायता कर रहे थे, परंतु मैं मूर्ख अज्ञानी समझ ही नहीं पाया, मुझे क्षमा कीजिए भगवान। कभी-कभी हमारे जीवन में ऐसे ही परीक्षा की घड़ी आती है। हमें धैर्य नहीं खोना चाहिए। भगवान पर पूर्ण विश्वास करते हुए अपना कर्म करते रहना चाहिए। भगवान हमें शरणागत की रक्षा करते हुए हमारा भला ही चाहते हैं। सर्वं श्री कृष्ण अर्पणम।